किशान भाईयों नमस्कार गन्य की अपरेल मेने के अंत में या मैं में कुछ किशान भाई बुआई करते हैं पहली हमारी सलाह यह है कि इतनी लेट बुआई ना करें बलकि यह बुआई सितंबर में आप कर सकते हैं फिर भी अगर केशान भाई इसमें बुगाई कर रहे हैं तो कुछ साब्धानी बरतनी चाहिए जैसे कि उनका गन्यकोत पादन अच्छा मिल जाए यहां पर हमने पोडरे से सिंगल बट की पौधे उगाए हैं जो आपको दिखाए जा रहे हैं अगर इस तरीके से आपको पास ट्रे है तो इसमें सिंगल बट के पौधे आप उगा सकते हैं सिंगल बट के टुकड़े काट ले और कटर आपको पहले वीडियो में दिखाए गए हैं इस तरीक मिट्टी डाल करके और गर्णी की टुकड़ों को इससे कवर कर दें और कवर करने के बाद इस पर पाले ठीम डाल सकते हैं चार-पांच दिन के लिए और फिर इसको उठा दें करेब साथ दिन में जमाव इसका हो जाता है और बीच से पचीस दिन में ये गए फिलिंग के खेत में करें और साति में को अंक को आख iets दो मोटए हुँ चैंड करना को सबसें बडूरे का मकसद ये हैं अगर इस में गरुर्मीच की लाएगी गर्मी है कि अगर आप बुआई करने जा रहें तो सूखे बुआई भी कर सकते हैं ट्रेंच निकाल करके चार फिट की दूरी पर जहां पहले आप साड़े चार फिट की दूरी पर बुआई करते थे अगर आपको तीन बार टैप्डेशिंग करनी थी तो जो देर से गन्ना बॉआई है उसमें 5 बार कम से प्राप्डेशिंग करें। बीच का सोधन जरूर करें बैवेस्टीन से और भूम का सोधन जरूर करें। क्योंकि गर्मी में दीमक ज्यादा लगती है और उसे गन्य का जमाव और जड़ें प्रहवित हो जाती है जड़ें दीमक गार देती है और जमाव अच्छा नहीं हो पता है तो ऐसी दसामें जो जमीन है उसका सुधन किया जाना बहुत ज़्यादा जरूरी है और किसान भाईयों को इध्यान रखने जिए देर से गन्ने की बुआई में कि मार्च के बाद जो हम अपरेल के लास्ट बुआई करते हैं इसमें 28 मई के बाद टिल्रिंग जो होती है या जून के महने में ज कहले से बाद बादेगा ने नहीं बाते हैं बलकि वह आगे चलक करे सुख जाते हैं तो टिल्रिंग ज़्यादा हो जाया जलदी हो जाया इसके लिए टाप्रेशिं में करना है जब हम फर्रूर में वहते हैं तो इसकी मार्च में माइम में भी होती है, लेकिन अगर हमने अप्रिल बोया तो व्र, मैं में उत्रूरिंग होगी, मैं मी बोया तो क्यों मैं में इसकल त्यान रखना है धन्यवाद, Djay Hind share भारत!